Guys welcome back to my YouTube channel study with anjali. आज हम आपको jayant Mahapatra का biography को डिस्कस करने वाले दोस्तों, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। पर वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर मेरे यूट्यूब चैनल आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा दोस्तों। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Jayant Mahapatra was born in Cuttack in 1928। Jayant Mahapatra का जन्म कटक में हुआ था 1928 में। He was belong to a Christian family और वो एक क्रिश्चियन फैमिली को बिलोंग करते थे guys. He educate in Patna University in Bihar और इनका जो हायर स्टडी हुआ था वो पटना की यूनिवर्सिटी से कंप्लीट किए थे। In this college he completed his M S C. इस कॉलेज से उन्होंने एम एस सी अपना कंप्लीट किया था बाय फिजिक्स ऑनर्स और फिजिक्स ऑनर्स के साथ उन्होंने कंप्लीट किया था अपना M S C. He teach various college in Cuttack और एक कटक में बहुत सारे कॉलेज में इन्होंने पढ़ाई करवाई थी guys, like BJP college, Sambalpur college, Gangadhar Meher college, Fakir Mohan college etc. ये सारे इतने सारे कॉलेज में उन्होंने, अ, बच्चों को पढ़ाए थे और फिर उसके बाद उन्होंने अपना पोएट्री करियर स्टार्ट किया था। कटक जो है उड़ीसा में पड़ता है, वहीं का एक सिटी है उसको बोलते हैं कटक। अब हम चलते आगे की लाइन में। He began his career in poetry very late at the age of 40 in 1968 और उन्होंने पोएट्री का करियर जो था बहुत लेट से स्टार्ट किया था। ए, अपने 40 साल की उम्र में उन्होंने अपनी पोएट्री को स्टार्ट की थी इन 1968 में। In the beginning when, when he published his poetry, शुरुआत में जब ये अपने, अ, पोएट्री को पब्लिश कराते थे, then publisher was rejected his poetry. लेकिन फिर क्या होता था कि जो पब्लिशर थे वो रिजेक्ट कर देते थे इनकी पोएट्री को, क्योंकि इनकी पोएट्री पूरे क्लियर वर्ड में नहीं लिखी होती थी, पूरा उलझा उलझा लिखा होता था जिससे स्टूडेंट को समझने में बहुत दिक्कत होती थी, इसलिए पब्लिशर जो थे उसकी पोएट्री को रिजेक्ट कर देते थे। आगे है but he never give up, लेकिन उन्होंने कभी भी गिव अप नहीं किया, हार नहीं माने कभी भी, वो हमेशा ट्राई करते रहे कि एक न दिन, एक एक न दिन वो पोएट्री में कभी ना कभी कामयाब जरूर बनेंगे। After some time when the people know about him, कुछ समय बाद जब लोग इनको जानने लगे, then he, then his poem got published in international level and also in India. फिर उनका जो पोएट्री था जब लोग उनको जानने लगे तब इनका जो पोएम था इंटरनेशनल लेवल और नेशनल लेवल इंडिया में भी पब्लिश होने लगे। He was a major Indian English poet और एक इंडिया के एक मेजर पोएट थे, ये महान कवि थे।
He wrote into two languages, first English and second Odia. ये दो लैंग्वेज में अपनी पोएट्री को लिखते थे और पब्लिश कराते थे। पहले तो इंग्लिश हो गया और दूसरा ओडिया, क्योंकि ओडिया वहीं पे उन्होंने जन्म लिया था उड़ीसा में ही, तो ओडिया तो लिखना था ही उनको। He is one of the most famous poet of India and also called by the Indian English poet in modern period. और ये जो थे फेमस पोएट में से एक थे और इनको और भी नाम से जाना जाता था, जैसे Indian English poet in a modern period. नए ज़माने को उनको इंग्लिश इंडियन इंग्लिश पोएट के नाम से भी जाना जाता था। अब हम आगे देखते हैं कि क्या है इसका, इनका और biography. Hmm he is very sensitive man. और ये जो थे बहुत ही सेंसिटिव मैन थे, वो बहुत सेंसिटिव तरीके से अपने पोएट्री को शो करते थे। Because all his poetry he expressed almost emotion as love, pain, sadness, that etc. क्योंकि इनकी जितनी भी पोएट्री है उनमें से अधिकतर में से इन्होंने अपनी पोएट्री में शो किया है इमोशन को, लव को शो किया है, पेन को शो किया है, दुखी को शो किया है और मृत्यु को शो किया है उन्होंने। अब आगे, his poetry is full fully based on the man women relationship. और इनका जो पोएट्री है फुल्ली बेस्ड है मैन वुमेन रिलेशनशिप के बारे में। वो अधिकतर पोएम अपनी रिलेशनशिप एक मैन और वुमेन के बारे में लिखते थे। His best example of man women relationship his poetry is Lost. जो मैन वुमेन का रिलेशनशिप है उसका बेस्ट एग्जाम्पल है उन्हीं का एक पोएम लॉस्ट है, जिन्होंने उन्होंने उसमें पूरा डिस्क्राइब किया है एक मैन वुमेन के रिलेशनशिप को। आगे चलते हैं। Lost is very deeply poem and also called love poem. Lost जो है इनका एक बहुत ही डीपली पोएम है और इसको अल्सो हम लोग और भी इसको साथ हम लोग बोल सकते हैं कि एक लव पोएम है about something the man women relationship. और ये जो पोएम है ये मैन वुमेन रिलेशनशिप के बारे में उन्होंने डिस्कस किया है। अब आगे देखते हैं हम कि क्या होता है इनकी biography. He was the first Indian poet, और ये जो थे ये फर्स्ट इंडियन पोएट थे who win the Sahitya Akademi Award for his book Relationship in 1981। ये पहले भारतीय थे जिन्होंने साहित्य अकादमी अवार्ड जीता था अपनी बुक रिलेशनशिप के वजह से इन 1981 में उन्होंने जीता था इस साहित्य अकादमी अवार्ड को इस रिलेशनशिप बुक के कारण। Then he prove that in poetry is it no matter to read too much, it's only about your sensitivity where you go from. और उन्होंने ये प्रूव कर दिया, ये साबित कर दिया कि ये मैटर नहीं करता कि एक पोएट्री में आप कितनी पढ़े हो, पोएट्री में तो सिर्फ ये मैटर करता है कि आपकी सेंसिटिविटी यानी आपकी सोच जो है कहाँ तक पहुँच पाती है, आप किन किन चीज़ों को किन किन चीज़ों से कंपेयर कर सकते हो, ये एक सेंसिटिविटी का खेल है। इस पोएट्री के अंदर उन्होंने शो किया है। He also win the Padma Shri award in 2009, और उन्होंने पद्मश्री अवार्ड को भी जीता था 2009 में। And return in 2015 to protest against the rising intolerance in India. और 2015 में उन्होंने रिटर्न कर दिया था पद्मश्री अवार्ड को, क्योंकि, क्योंकि वो जो थे वो टॉलरेंस इंडिया में बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था, उसको रोकने के लिए उन्होंने 2015 में क्या किया कि रिटर्न कर दिया। और एक और पोएट जो है के एन दारूवाला, वो भी अपनी पद्मश्री अवार्ड को रिटर्न कर दिए थे 2015 में ही, क्योंकि सेम दोनों का कारण यही था। और jayant mahapatra और जो के एन दारूवाला है दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छी तरीके से जानते थे और दोनों ने अपने अपने अवार्ड को रिटर्न कर दिया था। So this way we conclude that the Jayant Mahapatra was a great character of India. So हम इसी तरह कह सकते हैं कि जो jayant mahapatra है वो इंडिया के, के एक महान कैरेक्टर है जो कि हम कभी नहीं भूल पाएँगे उनको। हु राइजेस हिमसेल्फ, जिन्होंने अपने आप को, अ, उदय किया है और इंडिया को तो किया ही किया है, लेकिन अपने आप को भी उदय किया है और, और इन्होंने कभी भी गिव अप नहीं किया है गाइस। तो यहीं पर हमारा वीडियो ख़त्म हुआ। Thank you for video watching.